भारतीय सिनेमा में आपने कई फिल्में देखी होंगी जो घर जमाइयों पर बनी है या फिर उन दामादों पर बनी है जो अपने सास के घर में आकर रह रहे हैं। और आपको बता दें कि कई ऐसी फिल्में और देखी और सुनी होंगी जहां पर कई अनेक अनोखी परंपराएं देखने को मिलती हैं, कई प्रथाएं होती हैं जो इतिहास बनाने लगती हैं। और अब आपको बता दें कि एक गांव ऐसा है जहां पर तीन पीढ़ियों से इस गांव में लड़कियों की शादी में दूल्हे विदा होकर घर दामाद बनते हैं और यहीं पर रहकर बस जाते हैं। Kanpur Dehat के अकबरपुर तहसील के दमादन पुरवा गांव का यह मामला है, जहां पर इस गांव का नाम ही महज इस वजह से पड़ गया कि यहां जब भी किसी लड़की की शादी होती है तो दुल्हन विदा न होकर यहां दूल्हा बनकर जो लड़का होता है वही अपने घर से विदा होकर फेरे लेता है और फिर यहीं आकर बस जाता है। आपको बताते चलें कि अब ये दूल्हा अपना पूरा ही जीवन जमाई बनकर बिताता है, जिसके बाद लड़की के घर में ये घर दामाद कुछ दिन रहता है और फिर लड़की के घर वाले अपने जमाई को पक्का मकान और जमीन देते हैं। जीवन यापन करने के लिए उसे ये तोहफा दिया जाता है जिससे कि उसकी लड़की अपने घर वालों के पास पूरी उम्र रह सके और दामाद घर जमाई बन जाता है। और इस गांव में ये प्रथा पिछले तीन पीढ़ियों से चली आ रही है। आपको बता दें कि अब ये प्रथा बनकर परंपरा बन गई है।
यहाँ पर ये सरियापुर गांव का मजरा लगता था और यहाँ पर सबसे पहले सन 1970 में यहाँ पर बेटी की शादी हुई थी राज रानी नाम से। तो उनके जो पति देव थे सांवरे कटेरिया, वो यहाँ पर आकर रहने लगे थे और आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, रहने की व्यवस्था नहीं थी, तो उनको गांव समाज की पट्टे की ज़मीन पे उस में उनको जगह दे दी गई थी, तो उन्होंने अपना घर बना लिया। उसके बाद और लड़कियों की शादी हुई तो धीरे धीरे दामाद आकर यहीं पर बसने लगे। सबसे बड़ा कारण था आर्थिक स्थिति अच्छी ना होना। यहाँ पर माँ बाप उनका सपोर्ट करते थे और उसके बाद जब दामादों की संख्या बढ़ने लगी तो ये पुरवा लगता था, तो दामादों की संख्या की वजह से उसे दामाद नाम से जोड़ दिया गया, तो ऐसे ही धीरे धीरे वो दमादन का पुरवा नाम पड़ गया इस गांव।
खबर विंध्याचल से है, जहां थाना क्षेत्र के अष्टभुजा पहाड़ी पर पुलिस ने जन्माष्टमी पर सघन चेकिंग अभियान चलाया। इस दौरान विंध्याचल त्रिकोण पथ के कई मार्गों पर वाहनों की जांच की गई और पहाड़ पर भोजन बनाने वाले लोगों को भी मादक पदार्थों से दूर रहने की हिदायत दी गई। बता दें आपको कि सीओ सिटी प्रभात राय ने बताया है कि विंध्य पर्वत पर आने जाने वाले लोगों की बैरियर लगाकर 24 घंटे चेकिंग की जाएगी ताकि कोई भी मादक पदार्थ लेकर इस क्षेत्र में प्रवेश न कर सके। धाम में आने वाले लोगों की सुरक्षा के लिए जनपद पुलिस सतर्क नजर आई। दरअसल विंध्याचल में अष्टभुजा मंदिर के नीचे 14 अगस्त को भोजन बनाते समय शराब पीकर हुए विवाद में कन्हैया प्रसाद नाम के शख्स को गोली मार दी गई। इलाज के दौरान वाराणसी में उसकी मौत हो गई है और इस मामले में बिहार के पूर्व बाहुबली विधायक सात समेत कई लोगों को गिरफ्तार किया गया। वारदात के बाद चौकन्नी पुलिस अष्टभुजा पहाड़ पर आने वाले भक्तों की सुविधा के लिए नई योजना बनाने में जुटी है। और जहां एक तरफ देश भगवान श्री कृष्ण की जन्माष्टमी का त्योहार मनाता रहा, तो वहीं मिर्जापुर के सबरी में गुरुकुल आदर्श स्कूल बच्चों की इन तमाम खुशियों पर बट्टा लगाता दिखा। विद्यालय प्रशासन इसकी जिम्मेदारी सरकार पर थोप रहा है और प्रबंधक का ये कहना है कि हमको प्रशासनिक बंदी का नोटिस 17 अगस्त की शाम 5 बजे मिला था। उन्होंने कहा कि उनके पास कोई माध्यम ही नहीं था कि अभिभावकों को इसकी सूचना दी जा सके, इसीलिए स्कूल जन्माष्टमी के दिन भी खोलना पड़ा है। इस दिन छोटे-छोटे बच्चे कान्हा बनकर खुशियां बिखेरते हैं, लेकिन इस स्कूल में बच्चे पढ़ाई करने के लिए मजबूर हो गए।